Hello students, how are you. इससे पहले हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे R.S Aggarwal से एक्सरसाइज सिक्स से। आज हम उसी में थोड़ा सा आगे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। <clears throat> सबसे पहले तो देख लेते हैं कि क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा है। Show that the points A three comma zero, B six comma four and C minus one comma three are the vertices of an isosceles right triangle. ये हमें इसमें प्रूफ करना है। तो पहले हम इसका एक छोटा सा फिगर ड्रॉ कर लेते हैं, आर्बिट्रेरी फिगर, उसके बेस पे हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो आइए देखते हैं इसको कैसे कर सकते हैं। ये हमने इसका फिगर ड्रॉ करने की कोशिश किया। इसको हम नेमिंग कर देते हैं ए, बी एंड सी। ए के कोऑर्डिनेट्स देख लेते हैं, थ्री कॉमा ज़ीरो, बी के coordinates six comma four and C के coordinates minus one comma three. हमें इनके बीच का डिस्टेंस निकालना है, ए बी, ए सी और बी सी के बीच का डिस्टेंस फार्मूला हम आपको पहले बता चुके हैं, एक बार फिर से बता देते हैं। D is equal to square root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ये मेरा डिस्टेंस फार्मूला होता है। इसी को यूज़ करते हुए हम ए बी के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे। A B is equal to square root of three minus six का whole square plus zero minus four का whole square. Three minus six minus three, minus three whole square plus minus four whole square. Nine plus sixteen twenty five square root which is equal to five units. A B मेरा फाइव यूनिट्स आ गया। अब हम ए सी को निकाल लेते हैं।
A C is equal to square root of minus one minus three का whole square plus three minus zero का whole square. Minus one minus three which is equal to minus four, minus four का होल स्क्वायर प्लस थ्री का होल स्क्वायर। <clears throat> माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये मेरा आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, जो कि आ जाएगा फाइव यूनिट्स। फाइव यूनिट्स ये भी आ गया। <clears throat> अब एक चीज़ और बचा है स्टूडेंट्स, बी सी। तो देखिए बी सी को कैसे निकाल सकते हैं, B C is equal to square root six minus one है, यानी x two minus x one और माइनस वन पहले से है तो ये प्लस वन हो जाएगा, square plus four minus three, four minus three का स्क्वायर सेवन का square, four minus three one, one का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, वन का वन, फिफ्टी। फिफ्टी को हम लिख सकते हैं स्टूडेंट्स ट्वेंटी फाइव इंटू टू। अब ट्वेंटी फाइव का तो मेरा स्क्वायर रूट आ जाएगा फाइव, और रूट टू का तो नहीं निकल पाएगा तो अंदर हो जाएगा फाइव रूट टू यूनिट्स। ये मेरा इतना आ गया। <clears throat> ये डिस्टेंस हमने ए बी, ए सी और बी सी के बीच का निकाल लिया। अब यहाँ पे देखें कि मेरा ए बी का लेंथ ए सी के लेंथ के बराबर है, ठीक है, तो दो साइड मेरा इक्वल आ गया। प्लस मुझे प्रूफ करना है right angle triangle. Right angle triangle proof करने के लिए हमें इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना पड़ेगा। तो देखिए पाइथागोरस थ्योरम होता क्या है, पाइथागोरस, पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेनियस का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर प्लस एल्टीट्यूड का स्क्वायर।
ये हमने कर दिया। अब देखिए मेरा यहाँ पे हाइपोटेनियस है बी सी, हाइपोटेनियस है बी सी, यानी B C square is equal to base A C का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। इतनी चीज़ें तो यहाँ से क्लियर हो गई। अब वैल्यूज़ तो हमने सारी निकाल ली है, अब उन वैल्यूज़ को हम यहाँ पर पुट कर देंगे। बी सी की वैल्यू है फाइव रूट टू, कर देते हैं फाइव रूट टू का स्क्वायर। ए सी फाइव है, फाइव का स्क्वायर कर देंगे। ए बी मेरा वो भी फाइव है, फाइव का स्क्वायर कर देंगे। अब सॉल्व कर लेते हैं। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा टू। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और फाइव का square twenty five. Twenty five into two fifty is equal to twenty five plus twenty five fifty. तो स्टूडेंट्स यहाँ से हम देख सकते हैं fifty is equal to fifty, it means, it means it is right angle, right angle isosceles triangle, isosceles triangle because two sides are already equal, are already equal. इसका मतलब है कि ये आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल है क्योंकि दो साइड तो पहले ही बराबर आ गई है और पाइथागोरस थ्योरम से हमने हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस एल्टीट्यूड का स्क्वायर यूज़ करके इसको इसके बराबर दिखा दिया है, which is totally verified. Hence we can say that it is isosceles right angle triangle. अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हमारा क्वेश्चन है if A five comma two, B two comma minus two and C minus two comma two are the vertices of right triangle with angle B is equal to 90 degree, then find the value of T. A का कोऑर्डिनेट्स है फाइव कॉमा टू, बी का है टू कॉमा माइनस टू, सी का है माइनस टू कॉमा टी। ये वर्टिसेस हैं राइट ट्रायंगल के और बी पे 90 डिग्री है तो हमें टी की वैल्यू निकालनी है।
एक छोटा सा फिगर बना लें। ए बी सी, सी के minus two comma T, A का फाइव कॉमा टू, बी का टू कॉमा माइनस टू। ठीक है, डिस्टेंस निकाल लेते हैं। ए बी निकालते हैं पहले। A B is equal to under root two minus five का whole square plus minus two minus two का होल स्क्वायर माइनस थ्री का whole square plus minus four का स्क्वायर। माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और ये माइनस फोर का square sixteen, twenty five which is five units. B C निकाल लेते हैं students. B C is equal to minus two minus two का whole square plus T minus पहले से है और minus minus plus T plus two का होल स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर प्लस टी प्लस टू का whole square, sixteen plus T plus two का होल स्क्वायर। ये मेरा बी सी आ गया है। अब थोड़ा ए सी निकाल लेते हैं। A C is equal to five minus है, माइनस टू है और माइनस लगाएंगे, फाइव प्लस टू का whole square plus two minus T का होल स्क्वायर, सेवन का square plus two minus T का होल स्क्वायर। ये हो गया मेरा। अब इसमें भी वही चीज़ करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम का एप्लीकेशन करेंगे। क्या हो जाएगा, A C square is equal to A B square plus B C square. A C की वैल्यू हमने निकाली है अंडर रूट सेवन का square forty nine plus two minus T का होल स्क्वायर, ये हो गया है, is equal to A B square, A B की वैल्यू फाइव है, फाइव का स्क्वायर कर देंगे, plus B C, B C की वैल्यू है sixteen plus T plus two का स्क्वायर। ठीक है, ये तो मेरी ए सी की वैल्यू है, लेकिन मेरा देखेंगे कि ए सी में स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा, और बी सी में भी स्क्वायर है, और बी सी की वैल्यू है root sixteen plus T plus two का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो मेरा स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर रूट पे पहले ही पावर हाफ होती है, तो ये मेरा हो जाएगा, आ जाएगा forty nine plus two minus T का whole square is equal to ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस, यहाँ से स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा sixteen plus T plus two का होल स्क्वायर। देखिए ये मेरा क्या हो जाएगा forty nine plus A minus B का whole square, A square plus B square minus two A B करेंगे तो माइनस फोर्टी आ जाएगा, is equal to twenty five plus sixteen plus A plus B का whole square, A square plus B square plus forty. इतनी चीज़ें यहाँ पे हो गई। अब देख लेते हैं जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर देंगे। टी स्क्वायर इस साइड है, टी स्क्वायर इस साइड है, प्लस फोर इधर है, प्लस फोर इधर है। अब देखते हैं यहाँ पे मेरा है forty nine minus forty is equal to six five eleven forty one plus forty plus forty. ठीक, इतना मेरा ये हो गया है। अब ये माइनस फोर्टी है, इस माइनस को उधर लेके जाएंगे और इस प्लस फोर्टी वन को इस तरफ लेके आएंगे। Forty one, forty nine minus forty one is equal to forty, ये माइनस इधर आएगा प्लस फोर्टी Forty nine minus forty one, nine minus one eight, four minus four zero means eight is equal to eight t. It means t is equal to eight upon eight, t is equal to one. ये मेरा हो गया। एक बार फिर से इसको मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ए के coordinates five comma two, B के two comma minus two, C के minus two comma T. B पे उसने बोल दिया है कि ये मेरा 90 डिग्री है। ठीक है, हमने ए बी निकाल लिया डिस्टेंस फार्मूले की हेल्प से, टू माइनस फाइव का whole square plus minus two minus two का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व किया तो मेरा आ गया फाइव। ठीक है, फिर हमने बी सी देखा, माइनस टू माइनस टू का whole square, T minus two और माइनस पहले से टी प्लस टू का होल स्क्वायर। इसको हमने सॉल्व किया तो root sixteen plus T plus two का होल स्क्वायर। सिमिलरली हमने ए सी को सॉल्व किया फाइव माइनस टू, तो फाइव प्लस टू सेवन का whole square plus two minus T का होल स्क्वायर। इसमें हमने लगा दिया पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस एल्टीट्यूड का स्क्वायर। ए सी हमने निकाला था root seven square plus two minus T का होल स्क्वायर, इस पर स्क्वायर कर दिया। ए बी की वैल्यू फाइव थी, फाइव का स्क्वायर कर दिया और साथ में ये भी कर दिया। इसके ऊपर स्क्वायर है, ये स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट हट गया। Forty nine plus two minus T का whole square, twenty five plus sixteen plus T plus two का होल स्क्वायर, यहाँ से भी स्क्वायर रूट रिमूव हो गया है। Forty nine plus A minus B का whole square, A square plus B square minus two A B, twenty five plus sixteen A square plus B square plus two A B, T square T square cancel, four four cancel, इधर मेरा है फोर्टी नाइन माइनस फोर्टी, इधर आ गया फोर्टी वन ऐड करने पे, और plus forty, forty nine minus forty one इधर लेके आए, ये माइनस उधर गया प्लस फोर्टी, तो मेरा ये t is equal to one solve करने पे आ गया। तो ये मैंने टी की वैल्यू निकाल ली जो कि वन आई है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Proof that the points A two comma four, B two comma six and C two plus root three comma five are the vertices of an equilateral triangle. हमें ये प्रूफ करना है कि ए के coordinates two comma four, B two comma six और C two plus root three comma five ये वर्टिसीज हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के। तो पहले एक छोटा सा फिगर ड्रॉ कर लेते हैं।
ये हमने ड्रॉ कर लिया। ए बी और सी। ए के coordinates two comma four, B के coordinates two comma six, C के coordinates two plus under root three comma five. Equilateral triangle वो ट्राइंगल होता है जिसकी सभी साइड्स बराबर होती हैं और वर्टेक्स के एंगल 60 डिग्री होते हैं। तो यहाँ पे हम एंगल से तो हमें मतलब नहीं है यहाँ पर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, लेकिन हमें इसकी तीनों साइड को बराबर दिखाना है। तो हम क्या करेंगे, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस तीनों को इक्वल दिखा देंगे, तो ये मेरा प्रूफ हो जाएगा कि ये पॉइंट्स इक्विलेटरल ट्रायंगल के वर्टेक्स, इक्विलेटरल ट्रायंगल के, अ, कोऑर्डिनेट्स हैं और तीनों साइड को हमको बराबर दिखाना है। आइए एक एक करके हम साइड निकालते हैं। सबसे पहले ए बी कैलकुलेट करते हैं। A B is equal to under root two minus two का whole square plus six minus four का whole square. Two minus two zero, zero का square zero, six minus four is two, यानी टू का स्क्वायर। टू का स्क्वायर करेंगे अंडर रूट फोर, जो कि मेरा आ जाएगा टू यूनिट्स। बी सी निकालते हैं। B C is equal to two plus root three minus two का square plus y two minus y one करेंगे, फाइव माइनस सिक्स का square plus two minus two cancel हो जाएंगे, सिर्फ रूट थ्री ही बचेगा, यानी अंडर रूट थ्री का square plus five minus six minus one minus one का स्क्वायर। तो रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो मेरा थ्री आ जाएगा, प्लस माइनस वन का स्क्वायर वन, स्क्वायर रूट के अंदर है, थ्री प्लस वन फोर, यानी under root four, under root four का आ जाएगा टू यूनिट्स। ये आ गया मेरा। तो मेरा देखेंगे ए बी भी टू आया है, बी सी भी टू आया है। अब थोड़ा सा मैं ए सी और कैलकुलेट कर लूँ। A C is equal to square root two x two minus x one, अगर two minus two plus root three करेंगे तो टू माइनस टू और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस फोर माइनस फाइव का होल स्क्वायर।
ये माइनस समझ में आ गया ना आपको कहाँ से आ गया, x two minus x one. जब ये बाहर माइनस लेंगे और ब्रैकेट लगाएंगे तो अंदर का साइन भी चेंज हो जाएगा, यानी टू माइनस टू और माइनस रूट थ्री। तो ये plus two minus two remove हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, माइनस रूट थ्री का स्क्वायर और plus four minus five minus one का स्क्वायर। देखिए माइनस है क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर लगा है, तो ये minus root three into minus root three करेंगे जो कि मेरा रूट नाइन हो जाएगा, और रूट नाइन का लेंगे तो थ्री आ जाएगा, तो ये आ जाएगा थ्री और माइनस वन का स्क्वायर वन, तो हो जाएगा under root four which is equal to two units. तो आप देखेंगे कि ए बी भी टू यूनिट्स है, बी सी भी टू यूनिट्स है और ए सी भी टू यूनिट्स हैं। तो इसकी तीनों साइड बराबर आ गई है, ए सी, ए बी और बी सी। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो कोऑर्डिनेट्स दिए थे ये पॉइंट्स हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के। Hence, hence given points, given points are the coordinates, coordinates of an equilateral triangle, equilateral triangle. तो यहाँ पर हमने कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस किए हैं। आई होप आप, आपको ये सारे प्रॉब्लम्स क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम इससे आगे के प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। Till then thank you students and have a nice time.